आर्कोटेक्स कंट्रोल ब्यूरो यानि के एंसीबी की तरफ से अधिकारी की तरफ से प्रेस कॉन्फरंस की गई और उसमें मीडिया की तमाम सवालों का जवाब देनी की पोशिश होई आलगी बहुत जादा शोर की वज़ा से बहुत जादा क्लियर आप आवाज नहीं सुन प टाच के लिए एंसीबी की टीम के पास रियाच चकरवर्ती के सवाल पर बहुत साफ कुछ कहा नहीं और आप कहा कि रियाच चक्रवर्ती से भी बहुत संभवे के बहुत जल्दी पूछताच हो और वसीख होना आप वहीं से हमारे साथ मौजूद हैं के पिस मलोतरा नहीं क् मुद्धा अशोग जैन थे उन्होंने जो है यह बताया कि कुछी देर में उनका next plan of action बाहर आएगा शोविक और सामियल इन्होंने कई सारी चीज़ें रिवील की हैं इंड्रोगेशन में और वह revelation किस तरह से कौन से चीज़ों पर होगी अब वो बताया जाएगा उस पर अभी action यह आगे का करने वाले अब उसके उस निशाने पर कौन कौन है यह देखने वाली बात होगी इतना ही नहीं उन्होंने यह भी बताया कि किस तरह से रिया चक्रबती को लेकर अगर कोई speculate कर रहा है तो कोई कुछ भ वाले लिस्ट में रिया चक्रबती का नाम है हमने बहुत ही exclusively एक चीज़ जो एक्सपोस की थी तीन से चार दिन पहले लगातार कि कुछ चैट से उद्धैपूर एक वेडिंग फंक्शन को लेकर चैट हो रहे थे वाटसेप ग्रुप था उसमें ड्रक्स को लेकर बाच्चे हो रहे थी और उसमें रिया चक्रबती एक मेंबर थी उसी के connection से investigation और डीटेल वे में चाहिए ऐसे उनका कहना है इतना ही नहीं हम यह भी देखते हैं कि रिया चक्रबती जो कि बार बार यह कह रही है कि किस तरह से उन्होंने अलग-अलग लेवल के इंटर्व्यूस दी है जहाँ पर उन्होंने बताया कि वो ड्रक्स का सेवन नहीं करती है अलोवाइस कुछ भी चीजें नहीं करती है वो सारी चीजें यहां पर जब यह सारे नाम आते हैं यह सारे पूरा ड्रक्स इंटिगेट को exposed किया जाता है वो बकाइदा उससे पता चलता है कि चीजें कितनी जादा सच है और कितनी जादा जूट है मेरे साथ शिवानी मिश्रा भी जूड़ी है जिनोंने सुबह से कई चीजों को चेस किया है शिवानी आप बॉलवुड भी कवर करती है इसमें बार बार मैं रिमान कॉपी जब भी मैंने ब्रेक की है उसमें बॉलवुड का एंगल आ रहा है बॉलवुड का नाम आ रहा है कौन से सारे ऐसे लोग है क्या ऐसा एक संडिकेट में बॉलवुड के नामों के बारे में भी बाक्षे चल रहे हैं अगर सुशान सिंग के केस की शुरुआत ही करें तो नेपोटिजम का नाम सामने आया था करन जोहर की हर एक वीकेंड पार्टी हमेशा बहुत जादा चर्चित रहती है जिसकी कई सारी जो वीडियोज हैं फोटोज हैं वो वाइरल होती है सोशल मीडिया पर जिसमें से एक वीडियो एक फोटो वीकी कॉशल की वाइरल ही थी जहां वो आगे बैटे हैं उनके पीछे बैटी हुए डेस्क पर ड्रग्स रखे हुए नजर आये थे उसी फोटो के तरक में अकंगना रनौत ने वीकी कॉशल को भी अपने ट्विट में ये किया था जो चोटी चोटी गोलियों के रूप में सारी बोलिवुट की पार्टी में सप्लाइ होता है जो लेट नाइट पार्टी होती है एवरी वीकेंड जो आवार्ड शोस के बाद जो हाउस पार्टी होती है उसमें भी ड्रग्स का एक अच्छे खासे पैमाने पर इस्तमाल हुता है जे जे बिलकुल और ये एक्सपेक्टर है क्योंकि शौविक चक्रबती अभी की जो रिमान को अभी आप देखेंगे तो उसमें बहुत क्लियरली ये बताया जा रहा है कि शौविक चक्रबती सर्फ दो-तीन लोगों से जो है ये consumption या transportation या position को लेकर ये नहीं कर रहे थे ये pass on करते थे कई ऐसे big personalities को भी और वो big personalities कौन है किस तरह से हैं ये एक देखने वाली बात होगी इतना ही नहीं शौविक चक्रबती को लेकर जो है रिया चक्रबती और कई ऐसे लोग है जिन से पूछताच करना है ये भी वो रिमान कॉपी में लिखा है तो कई ऐसी चीजे हैं जो अब expose होगी और अभी जस्ट मिस्टर जैन ने एक जो NCB के officer है उन्होंने बताया कि कुछी मिनिट में इनका next plan of action होगा वो next plan of action क्या होगा सारी नज़रे उस पर टिकी हाँ लेकिन उर्वशी जैसे आपने जिक्र भी किया कि अब जो कॉपी हमारे पास है इंडिया नी उसके पास exclusive जो कॉपी हो उसमें रिया चक्रवर्दी का नाम six number पर दिखाई दे रहा है यह होता है कि बहुत confidential तरीके से जांच को आगे बढ़ाया जाएगा अब पहले से कोई भी step उठाया जाना है कदम उठाया जाना है उसका जिक्र नहीं होगा यह हो सकता है कि शाम तक सम्मन हो आगे पूछताच हो और बहुत जल्द रिया की भी रिमांड हो लेकिन पहले से शोविच चक्रबती को भी लेकर देखा था पहले लोगों उन्होंने एक तब proper procedural protocol से जो है हमने चीजे देखी थी हमने देखा कि किस तरह से पहले उनके searches किये गए rates किये गए उसके बाद उन्हें summons बेजा गया बुलाया गया और उसके बाद जो है arrest हुए तो चीजे बहु वरना भी बहुत जरूरी है वरना सारे लोग अंडर कवर चले जाते हैं और जो पकड़ पकड़ में आनी चाहिए वो पकड़ चूटी जाती है लेकिन साथी मुझे जानकारी उर्वशी शौविक चक्रवर्ती सैमल मिरांडा को लेकर भी दीजेगा जहां आप मौजूद है इस एक्सचेंज बिल्डिंग में क्या उसके अंदर ही शौविक चक्रवर्ती और सैमल मिरांडा को रखा जाएगा क्या अगले चार दिन यहीं पर रखकर सवाल जवाब होंगे और साथी साथ अशोग जैन ने एक बात का और जिक्र किया आमने सामने बिठा कर भी पूछता अच भी रिमांड में ऐसा होता है बिल्क्र बिल्कुर और रिमांड कॉपी में ये लिखा हुआ है उसी मे रिया चक्रवर्ती का नाम है मैं camera person गनेश को आपको बताना चाहूंगी exchange building बार बार ये वो इमारत है ये वो building है जिदर third floor पे NCB पूछताज कर रही है कल की रात भी यहाँ पे ही सारे accused मौजूद थे उसमें शौविक चक्रबरती था सामल मिरांडा था जिनकी कल रात कोई arrest हुई थी और वही अब जो है य यहीं पे काटे जाएंगे यहीं पे उनको रखा जाएगा ये बता जा रहा है कई ऐसे डिस्क्लोजर हुए है रिमान कॉपी में भी कई ऐसी चीजे लिखी है ये लिखा हुआ है कि शोविक चक्रबरती ने कई ऐसे नाम दिये हैं जो ड्रक्स के साथ डील करते हैं और कुछ ग्राउंड्स दी हैं नसीपी कस्टेडी में जो कंसिडर किये जाएं ऐसा लिखा हुआ है ये पहली पहला जो ग्राउंड है वो ये है कि ये जो अरेस्टेड इंडिविजुल्स है इनको रिमान पे भेजा जाएं 9 सप्टेमबर तक दूसरा ग्राउंड ये बता जा रहा है एक कस्टेडियल इन्वेस्टिगेशन करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कई चीज़े अनकवर हैं इनके बड़े लिंकेज है बड़े नेटवर्क है और ये सेलिंग और पर्चेसिंग आफ नार्कोटिक ड्रक्स में इन्वॉल्ड है इसमें कोई सिमित अमांट आफ ड्रक क के साथ भी इन लोगों को कंफरेंट करना है मतलब जाई सी बात है कि इनकी इन्वॉल्मेंट किस तरह से थी क्या थी वो सब उनको पूछताच करना और जैसे आपने बताया था यह चीजे बहुत सेंसिटिव और स्लोली तरीके से प्रोसीजरल मैनर में होनी चाहिए और वही अगला स्टिप क्या रहने वाला है दीपेश सावन से पूस्ताच में क्या कोई क्लू हाथ लगा है सूत्र क्या बता रहे हैं? यह सारे जो यह सारी जो डीलिंग्स होती थी वह गूगल पे के द्वारा होती थी कार्थिक अरोरा, एक मिस्टर अरोरा थे, एक मिस्टर इसमेल थे, उनके द्वारा जो है किस तरए से यह पूरा का पूरा टैंज यह पूरा का पूरा लिंक जो है इस्टाबलिश किया गया और बाद में धीरे-धीरे शोविक चक्रबती का नाम आया और अब क्लियर कट ये लिखा जा रहा है कि रिया चक्रबती के साथ भी पूछताज करना जरूरी है अब मैं इस रिमान कॉपी को अगर मैं CIR यानि के FIR से मैं अगर लिंक करूं तो मुझे ये समझ में आ रहा है मैं जो अकोट कवर करती हूँ कि किस तरह से कई ऐसे इलेक्रोनिक गैजट बनामध हुए उन सारे जो इलेक्रोनिक गैजट से उसमें कुछ ना कुछ बहुत इंपॉर्टन चीज़े निकली जिसको लेकर रिया चक्रबती का क्लियर कट नाम बात है पर्स चाइम रिया चक्रबती का नाम आया है ये अब तक कहीं पे भी नहीं आया है बले ही एफायर कॉपी हो सी आयर कॉपी हो जिस विच मीन्स एक बात और समझ में आती है एंसीबी की टीम जो लगातार इस मामले में जाच कर रही है जो ड्रग कनेक्शन के चैट्स है उसमें रिया चक्रबती भी है शौविक चक्रबती भी है सैमल मिरांडा दीपेश सावन कई और नाम है लेकिन जो स्टेप एंसीबी ने आगे बढ़ा है उसमें शौविक चक्रबती और सैमल मिरांडा को पहले उठाया पहले उनके हिरासत ली और फिर उसके बाद रिया चक्रवर्थी का नाम इसमें सामने आ रहा है, हो सकता है, यही स्टेप रिया चक्रवर्थी के लिए उठाया जाए, लेकिन शौविक को पहले और रिया को बाद में उठाने का मतलब क्या है हम समझें कि NCB की टीम पहले शौविक चक्रवर्थी से सच उगलवाना चाहती थी, फिर रिया चक्रवर्थी से अलग से पूछता आच होगी, फिर दोनों को आमने सामने बिठा कर पूछता आच होगी? पूछते हैं कि इंट्रोगेशन का पाथ है, एक कॉल लिया जाता है इनके अलग-अलग तरीके होते ग्रिल करने के, और NCB को फुल्टूप बनाना है, फुल्टूप पेस बनाना है, इसलिए उन्हें जो उनकी जड़े है, उनका जो बेस है, उनका जो फाउंडिशन है, वो बहुती ज़ादा मजबूत और स्ट्रॉंग रखना है, ताकि एक वोटर टाइट केस बन सके, और इनकेस अगर कहीं किसी पे किसी को निशाना कर रहे है, तो सबूतों के साथ निशाना किया जाए, शोविक शक्रोबती को पहले ही नहीं पकड़ा, तीन लोगों को पहले पक फिर शोविक को हिरासत में लिया, शोविक ने रिया का नाम लिया, मतलब बिना सबूत नसीबी एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा रही है, पुखता सबूत है, पुखता जानकारी है, उसके बाद नसीबी फूख फूख कर कदम आगे रख रही है, और उर्वशी बड़ी पर पहली बार एक डॉक्याइब बड़ा नाम खुलकर सामने आया है, तो वाकई इसके पीछे सबूत भी एक क्यूख लगातार रहे है, तो क्यों नो वो सीबी आई हो, एडी हो या अब एक नसीबी हो, पर पहली बार एक डॉक्यमन्ट और जो है, जो है बिआए, इसरार बार नाम साल पहले है, जो है, तो तो उतार फैर्लिंक्त है, आप ने अगर इसक डॉक्यमन्त कीयाँ है, जिन भी आपको यहां पे जो डियारा से लाए गयाए वांकर इंदे रहे हैं, उनके बारेमैं बुटाओ एक बोए बदा है electron पर इस पूरे केस के लिए लाया गया है उन्होंने अरिब माजेद और ऐसे कई एनाय केस को हांडल किया है कई ऐसे इंपोर्टेंट चीजे हैं जो उन्होंने हैं वह बहुत ही लगातार जुड़े हैं और उम्मीद करते हैं कि जो जांच अब तक सामने आई है उस जांच को त अतार बनी रहेंगे जैसे ही अपडेट आएगा आप देटे तस्वीर आएंगे पहुंचाएंगे आप तक